रविवार को केंद्र सरकार ने विवादित online betting app Mahadev booking online सहित कुल 22 अवैध betting apps को बैन करने का आदेश जारी कर दिया है। सरकार की ओर से जारी एक अधिसूचना में कहा गया है कि इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने महादेव सट्टेबाजी ऐप समेत 21 अन्य ऐप्स और वेबसाइटों के संचालन को अवरुद्ध करने का आदेश जारी किया। सरकार का कहना है कि प्रवर्तन निदेशालय ईडी के कहने पर इन ऐप्स को बैन करने का अनुरोध किया गया था। सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्रालय की ओर से जारी एक प्रेस विज्ञप्ति में कहा कि यह कार्रवाई प्रवर्तन निदेशालय द्वारा अवैध सट्टेबाजी ऐप सिंडिकेट के खिलाफ की गई जांच और उसके बाद छत्तीसगढ़ में महादेव ऐप के सरगनाओं पर छापे के बाद हुई, जिसमें ऐप के गैर कानूनी संचालन का खुलासा हुआ। बता दें, इसी साल सितंबर माह में ऑनलाइन सट्टेबाजी ऐप से जुड़ी 417 करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त की गई थी। उस समय एजेंसी ने आरोप लगाया था कि सौरभ चंद्राकर और रवि उप्पल की कंपनी दुबई से चलाई जा रही थी और हर महीने ऑनलाइन जुए से 450 करोड़ रुपए कमाए जा रहे थे। इस मामले पर IT राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने कहा कि छत्तीसगढ़ सरकार के पास IT अधिनियम की धारा उनहत्तर ए के तहत वेबसाइट अथवा ऐप को बंद करने की सिफारिश करने की पूरी शक्ति थी। हालांकि उन्होंने ऐसा नहीं किया और राज्य सरकार द्वारा ऐसा कोई अनुरोध नहीं किया गया है, जबकि वे पिछले दो वर्षों से इसकी जांच कर रहे हैं। ऐसे ही लगातार खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए b2b news channel को सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि पल पल की खबर आप तक पहुंचे। धन्यवाद।